वीग ने हरण मंगल करणी शिरी गण नाय की गण राज मैं लियो आशिरो आपको तो देवा रखियों मारी लागी मेरे गुरू की मूरत चंदर मा तो सेवक चंद चको अर्ष्टि पहर में लगा रहूं मेरे गुरू चरन की ओ और आईए एक रागनी रखते हैं जो कि अपनी मजबूरी में मजबूर होकर के कनिया के दरबार में आता है तो एक बात के दुआरा उन दुआर पालों से शुदामा क्या कहता है क्या बताया जी कहता है वो शुदामा की ये संदेशा दे दो मेरा कनिया को क्या ये रजा किर्शन ने नियों कह दे रतेरा यार बुलाव से एक फटे वस्तर आला मानसी बहर बुलाव से है जा किर्शन ने नियों कह दे है जा किर्शन ने नियों कह दे तेरा यार बुलाव से फटे वस्तर आला मानसी बहर बुलाव से मुरबार बुलाव से किर्शन ने वस्तर आला मांसी बहर बुलाव से कि और जी रागनी की पहली लाइनों पे खुशी खुश होकर के अपनी खुशी से सोर रुपय सुमिजी पत्रुवा से मान और सुमान करते हैं बार बार धन्यवाद पहली बात में क्या कहता है सुदामा और दोसो रुपय से अजीद सिंग शेखावत बिजोली से दोसो रुपय से अपने भाई का मान सुमान किया और दोसो रुपय से बलवीर जी और सीतु ठेकेदार दोसो रुपय से मान और सुमान किया और बताना चाहूंगा कि आने वाली साथ तारीको आने वाली साथ तारीको बिजोली में प्रोग्राम है रातरी का जिसमें कलाकार होंगे जिनका नाम नहीं बताऊंगा मैं लेकिन काफी कलाकार होंगे और अच्छे-चे कलाकार होंगे जब मुकेश डुलाणिया आ सकता है तो राजेश भी जोली जा सकता है एक बाद राजेश के लिए जोड़दार ताहलिया जी बहुत सेहोग होता है इसका आईये जी पहली बात में क्या कहता है भेर हुस टेव फेट नि काहमा रहा हुं उसते थेट नि को हमाय है ओता फिरू पिरान, थाटे वस्तर भेश दूबला, फिकी पडरिशान, फिकी पडरिशान पूख प्यास में व्यकुल हो रहा, पूख प्यास में व्यकुल हो रहा, नरण नई ठीकान ध्यान नाम सुदाम मा बता दिये कूँ, जाके डोटी मान, जाके डोटी मान ना गणी हान का टेम गड़ी, तो चार गुलाव से, अटे वस्तर आला मान से, भार गुलाव से मारे गुलाव से क्या वाद है बहुत बड़ा आदमी है, आज दुआर का नगरी का राजा है वो, लेकिन अगर मेरा नाम बताने पे भी याद ना आए, तो ये बात भी बता देना उसको, धूड़ सी बात बताने के लिए बोलता है जी, पहली कड़ी पे खुस होकर के 500 रुपई से राजेश दुलाणिया मेरा मान समान करता है जी, बहुत बहुत धन्यवाद, एक बहुत तालियों से आश्रवादे इस बच्चे को, क्या बताया दूसरी बात हुए, आज जोड़ी है आज जोड़ी है दूख लग जब दूद कउका पीया खाया करते पीया खाया करते शुबय उठके उनगउओं के शुबय उठके उनगउओं के नित दर्शन पाया करते अपस में था प्रेम घणा हमें हस बतलाया करते धेर सारी बात कह दिये तूँ तक्षे सारी बात कह दिये तूँ दिल दार बुलावसे पार बुलावसे क्या बात हमें और जी 600 रुपए से हमारे अजीज मित्र बहुत ही अच्छी कलाका और मैं कहूंगा कि एक सर्दार भगत सिंग की रागनी जरूर सुना करके जाएं क्योंकि वह भगत सिंग की रागनी जितने जोस के साथ में संजु सोनी द्वार का सुना सकते हैं साइद वसी कोई भी नहीं सुना सकता जी 600 रुपए से मेरा मान सम्मान करते हैं बार बार दने वाद और सुर्पए से ओर भी मान संब्मान किया किसी ने उनके लिए भी बार बार धने वाद और जिस होड़ा से विजेजी विजेजी शिश्वाडा से काली पहड़ी शोर्पे से मान सम्मान करते हैं बारबर धन्यवाद तीसरी बात में क्या बता दिया बजाने में कि कहता है कि तुआर पालों इतनी काणी बता जोगे तो वह अपने आप समझ जाएगा कि सुदा मा कौन है कहां से आया है वो खुद आएगा भागा हुआ दोड़ा हुआ क्या जाता जी एर सुनते ही राची हो जागा मेरी प्रेम भरीवाणी ने घंडा चतुर सा आप जान जा घंडा चतुर सा आप जान जा मेरी कहाणी ने तू के जाने महारे इसकी तू के जाने महारे इसकी कथा पुरानी ने मचिर सन धोर आया फेजा मेरी मिश्राणी ने तू के रह उस्ते फेटने खातर करके त्यार बुला वसे फट्टे जस्तर आला माड़त पार बुला वसे पार बुला वसे पार बुला वसे जाने खार आला माड़त रह पार बुला वसे जाने रह स्थितने वसे बुला वसे पार बंबुला वसे भार वसे जाने और रागनी पे खुश ऊकर के पान सो रुपे से पलजीत सिंग शेखाः घुट शेखाः चा पान सो रुपे से मेरा मान समपान करते हैंबार भर दनेवाद और 200 रुपे से मेरा एंकल जी राम निवाष जी पंगाडा के बास्ते हैं मेरे भोती यजीद 200 रुपे से मान सम्मान करते हैं भोत भोत धनेवाद बीर बल राम जी चेती वाड 500 रुपे से मान सम्मान करते हैं बार भार धनेवाद और कहता है कि दुआर पालो जो मेरे में था जो मेरे बस की बात थी वो मैंने तुम्हारे को बता दिया अब कन या आए या ना आए वो उसकी मर्जी आखरी बातों में क्या कैता है दुआर पालों से तेरा सारी सची रच सची ही सची सारी सची सची कहकी बताउन आलको ना सई जगैप जाकर ठकके ठावन या आलको ना तेरा सोच समझ के बात करूं मूँ पावन आलको ना ममूली सका मेरा इसा गावन या आलको ना तेरा चगननाथ जी छोड कती एक पार बुलावस है एक पाटे वसकर आला मारस बार बुलावस है तेरा बार बुलावस है एक पाटे वसकर आला मारस बार बुलावस है तेरा बार बुलावस है